बहुत से ग्राम सभा में, बहुत से ग्राम पंचायत में ऐसे लोग होंगे, ऐसे ग्राम प्रधान होंगे जो सिर्फ और सिर्फ दारू मुर्गा और पैसे बांटकर ग्राम प्रधान हुए होंगे। और ऐसे भी लोग होंगे जिनको खुद का अपना अधिकार नहीं पता है कि ग्राम प्रधान का क्या अधिकार होता है। ऐसे बहुत से ग्राम प्रधान होंगे जो ग्राम जो ग्राम विकास अधिकारी जो उनके लिए सचिव है वह उनका साहब बनकर बैठा हुआ है। और ऐसे लोग और ऐसे समाज के कुछ ऐसे गंदे लोग सिर्फ और सिर्फ घोटाले के लिए लगे हुए हैं और जो भी विकास का पैसा आता है और उस पैसे का घोटाला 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 वह सिर्फ और सिर्फ अपने विकास के लिए लगाए रहते हैं। तो क्या आपके भी ग्राम सभा में इस तरीके का कार्य हो रहा है? तो अगर इस तरीके का काम हो रहा है तो आप उसका पर्दाफाश कर सकते हैं और आप अपना काम आसान करा सकते हैं, आसानी से करा सकते हैं। इसी के लिए भारत के संविधान में एक संविधान लागू किया गया है जो 12 अक्टूबर 2005 को लागू किया गया था, जन सूचना का अधिकार अधिनियम 2005। इसी के तहत आप आरटीआई दाखिल करके सूचनाएँ प्राप्त कर सकते हैं कि कहां हमारे ग्राम सभा में कितने रुपए आया, कहां पे खर्च किया गया, क्यों खर्च किया गया, सड़क बना तो उसमें कितने रुपए खर्च किए गए, कितने समय से कितने समय तक कितना सड़क बना, हैंडपंप बना तो हैंडपंप में कितने रुपए खर्च किए गए, क्यों खर्च किए गए, कितना जरूरी था, इससे अलावा यह काम क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यह काम कितना जरूरी था, ये सारी चीजों की जानकारी आप आरटीआई के माध्यम से ग्राम विकास अधिकारी के जो किया गया कार्य है उससे प्राप्त कर सकते हैं और उसी के आधार पर आप अपना काम करा सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, उसी के आधार पर आप जेल का हवा तक भी खिला सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट जन सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के बारे में बताऊंगा, साथ ही किस तरीके से आपका काम आसान हो सकेगा और किस तरीके से आप प्रभावी एप्लीकेशन दे सकते हैं, इन सारी चीजों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला। साथ ही में मैं आपको बता दूं, अगर आप आरटीआई दाखिल भी कराना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क करके आरटीआई दाखिल करके आपके अपने ग्राम सभा के ग्राम प्रधान का सारा डिटेल ले सकते हैं। तो साथ ही में अगर आप तहसील से जुड़े किसी कार्य को कराना चाहते हो तो दिए गए नंबर पर संपर्क करके कार्य करा सकते हैं। तो लेते हैं। तो दोस्तों, किस तरीके से आपको एप्लीकेशन देना है, क्या क्या कंडीशन होता है, किस तरीके से पर्दाफाश करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। तो एप्लीकेशन देने से पहले कुछ चीजों का आपको जरूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो आप सटीक नहीं मांगते हैं तो उसका डिटेल आपको नहीं मिल पाता है और लेट हो जाता है। तो आपको कुछ चीज जो जो है, जैसे मैं बता दूं आपको, पत्र का प्रकार जो है वह बिल्कुल सही सटीक होना चाहिए और पत्र का जो शीर्षक है वह सही होना चाहिए और साथ में जो विषय है वह विषय सही होना चाहिए। जो आपने संदर्भ दिया हुआ है और जो आपने पत्र का पता दिया हुआ है वह बिल्कुल सही होना चाहिए, ताकि अधिकारी जब आपसे संपर्क करना चाहे तो संपर्क कर ले। तो अब शुरू करते हैं एप्लीकेशन को लेकर।
एप्लीकेशन में क्या है? एप्लीकेशन लिखना है आपको तो एप्लीकेशन में शुरू करेंगे। सेवा में जन सूचना अधिकारी पंचायती राज विभाग वाराणसी, उत्तर प्रदेश। ये मैं वाराणसी इसलिए लिखा हूँ क्योंकि मैं वाराणसी का हूँ। आप जिस डिस्ट्रिक्ट से है उसका डिटेल आप लिख सकते हैं। उसके बाद विषय लिखेंगे। विषय में क्या लिखेंगे? जन सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत आवेदन या अनुरोध पत्र, ये चीजें लिखेंगे। उसके बाद महोदय, मैं मैं प्रार्थी अजीत सिंह यादव, उसके बाद डिटेल, सारी डिटेल आप ग्राम पता पूरा डिटेल लिखने के बाद इस शहर का अस्थायी निवासी हूं, आप लिख सकते हैं जी जहां का है। उसको लिखने के बाद मैं उसको लिखने के बाद मैं अपने अधिकार का उल्लेख करें जो आप जानना चाहते हैं, जैसे किसी विशेष के बारे में आप जानना चाहते हैं, मैंने कुछ चीजें लिखी हुई हैं, उसी आधार पे आप अपना जो आपका इंपॉर्टेंस है वो आप लिख सकते हैं। तो मैंने लिखा हुआ था कि जैसे 2022 से लेकर 2023 तक में ग्राम सभा में कितने रुपए आवंटित किया गया, यह बिल्कुल सटीक। दूसरा पॉइंट मैंने जो लिखा हुआ है कि वह आवंटित धन जो ग्राम सभा में सड़क निर्माण के लिए खर्च किया गया हो तथा कितने रुपए किस सड़क में खर्च किया गया, क्योंकि बहुत सारे सड़क हैं तो किसमें कितने रुपए खर्च किया गया वह आपको सामने दिखने पे भी लगेगा कि भाई इतना पैसा इसमें लगा होगा कि नहीं लगा होगा, उसका आप जांच करा सकते हैं। उसके बाद मैंने एक चीज उसके बाद मैंने एक पॉइंट और ऐड किया हुआ है कि 2022 से आज तक दिनांक दिनांक आप मेंशन कर सकते हैं कि अप्रैल 2023 तक कितने हैंडपंप रिपेयर हुए हैं और कितने रुपए हैंडपंप रिपेयर में खर्च किए गए हैं। इस तरीके से आपके यहाँ जो नाला बन रहा है, जो कुआँ का निर्माण हो रहा है या मिड डे मील में हो रहा है, जो पुस्तकालय बन रहा है, पंचायत भवन बन रहा है, कोई भी काम किया गया हो जो आपका आपको लगता है कि यहाँ पर ग्राम पंचायत घोटाला किया हुआ है और आपका काम भी नहीं कर रहा है, तो उसमें आप डिटेल इस तरीके से rti दाखिल कर सकते हैं। तो उसके बाद और आपको आवेदन शुल्क देना होगा। ध्यान देखिए, बहुत नॉमिनल फीस है, मात्र दस रुपए का आवेदन शुल्क आपको देना होता है। वह भी अगर आप बीपीएल कार्डधारी, आप गरीबी रेखा के नीचे आते हैं तो आपको वह भी पैसा नहीं देना है, लेकिन आपको जो कार्ड संख्या है, कार्ड संख्या यहाँ पर मेंशन करना होता है। साथ ही में दस रुपए के साथ साथ जितने पन्ने का आप जो सूचना प्राप्त करने चाहते हैं, जितने पन्ने का है, प्रति पन्ना आपको दो रुपए देना होगा। मान लीजिए आप जो सूचना प्राप्त करना चाहते हैं दस पन्ने का है तो आपको बीस रुपए अतिरिक्त आपको देना होगा। वह आप पोस्टल ऑर्डर से दे सकते हैं या आप लिफाफे में ऐड करके दे सकते हैं। साथ ही में जो बचा हुआ धन है, मान लीजिए आपने बीस पन्ने का आपको लगा कि वह दस पन्ने का है लेकिन सूचना था दो ही पन्ने का, तो जो पैसा बचा हुआ उसमें आप एक कंडीशन लिख सकते हैं कि जो बचा हुआ धनराशि वह वह राहत कोष में भी जमा करा दिया जाए या वापस करा दिया जाए, जो आप कहेंगे उस तरीके से आपको डिटेल्स के साथ में मिल जाएगा।
साथ ही में आप लास्ट में लिखिए, कृपया मेरे अनुरोध को ध्यान में रखते हुए मुझे अपनी जानकारी के अनुसार जो आप वहां पर डिटेल दर्ज है, जानकारी के अनुसार जानकारी उपलब्ध कराने की कृपा करें। मैं अपने अधिकार के तहत आपकी ओर से उपलब्ध कराई गई सूचनाओं का उपयोग करना चाहता हूं। यह डिटेल लिखने के बाद आप नीचे धन्यवाद के साथ में दिनांक लिखिएगा और यहाँ पर अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ध्यान दीजिएगा ईमेल आईडी यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ईमेल आईडी अगर आप लिखेंगे तो अधिकारी जो आपके संबंधित अधिकारी अगर वह डिटेल निकाला है तो साथ के साथ तुरंत ईमेल आईडी पर ईमेल भी कर सकता है। वही काम जो आपका पोस्ट से आया हुआ है वही काम आपका ईमेल का भी कॉपी कर सकता है, क्योंकि वह पर सत्यापित कॉपी होती है। तो वह उसके बगल में आप हस्ताक्षर करके या आप डिटेल यहाँ पर बाद में फॉर्म जो है लिफाफे पे फ्रॉम टू करके जहां पर आपको भेजना है, जैसे आपने शुरू में यह लिखा हुआ है, जैसे आपने शुरू में यह लिखा हुआ है कि सेवा में जन सूचना अधिकारी, तो यह जो डिटेल है, एड्रेस है, वहां पर डालकर आप अपना पूरा एड्रेस डालकर मोबाइल नंबर के साथ में भेज सकते हैं और 30 दिन के अंदर आपको सूचनाएं मिल जाएंगी, किस किस विषय में आप सूचना चाहते हैं, कहां पर कितना खर्च किया, उसी आधार पर जहां पर आपको डाउट लग रहा है उसी का आप जांच करा सकते हैं और उसी से उनको कार्रवाई कराकर हवा भी खिला सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी यह जानकारी कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ, साथ ही मैं आपको यह जो आपको rti का जो है फॉर्मेट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वह एक लिंक है, उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट आप डिस्क्रिप्शन में एक और वीडियो है जो अगर आप ऑनलाइन ही दाखिल करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन भी दाखिल कर सकते हैं। आप वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में भी मिल जाएगा। तो अच्छा लगा होगा तो सपोर्ट जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।